रड़ी स्टार्ट अध्यक्ष महोदय मैं करसी मंत्रालय की मांगों का समर्थन करती हूँ इसके साथ ही मैं यह भी कहना चाहती हूँ कि सदन के सदस्यों को बोलने में बहुत कठिनाई होती है कई माननी सदस्यों चार बार बोल चुके हैं अब अगर किसी महिला को मौका मिला है तो उनको तो सहान भूती होनी चाहिए मैं कहना चाहती हूं कि मैं किसान की लड़की हूं और खेती करने वाले घर में महिलाएं बहुत काम करती हैं इसलिए उनको खेती का अच्छा अनुभव होता है हमारे देश में कम से कम वही होना चाहिए कमखेटी करने वाले घरों में महिलाएं जादा काम करती हैं, उनको हर सुविदा होनी चाहिए, हमारे मद्धप्रदेश में इस वर्स पानी बहुत कम बरसा है, वर्सा बहुत कम हुई है, वर्सा कम होने की वज़े से फथल बहुत कम हुई है, इसलिए मेरी प्राफना है कि किसानों का इस वर्ज का लगान माफ कर दिया जाना चाहिए उनसे इस वर्ज लगान बिलकुल नहीं लिया जाना चाहिए वहाँ पर किसान ने अगर पांच मन बीज डाला था तो मुश्किल से दस मन गेहूं ही हुआ होगा किसान रो रही है उनको कोई सुविधा नहीं है इसलिए उनका इस वर्ज का लगान माफ कर दिया जाना चाहिए आपको चाहिए कि आप गेहूं की कीमत निर्धारित कर दें किसान की घलिहान में जब गल्ला आता है और उसको जब वहाँ बाजार में ले जाता है तो वहाँ पर व्यापारी लोग उसको कम कीमत में खरीद लेते हैं और खरीद कर अपने घर भर लेते हैं बाद में जब जनवरी फरवरी का महीना आता है उस समय उसको दुगने या उससे भी अधिक दामों पर बेचते हैं जनवरी फरवरी से पहले वे गल्ला घरों से निकालते ही नहीं हैं किसानों को व्यापारी लोग कम दाम दे कर चूसते हैं किसानों के घर में कुछ नहीं बचता है इसलिए हमारे करसी मंतरी जी को सोचना चाहिए कि फसल आने के पहले वह दाम निर्धारित कर दें फरवरी मार्च में दाम निर्धारित कर दें ताकि किसान का गल्ला कम दामों में ना बिकने पाए अन्न की समस्या आज बहुत नहीं है आज लोगों को बहुत कष्टों का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि सरकार किसानों से संबंधित कारियों को समय पर नहीं निप्टाती है समय रहते किसान की उन्नती और खेती के सुन्दर विकाफ के संबंध में मैंने बहुत सी बाते की विरा